अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे Boti Kabab. तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। ये Boti Kabab बनाएंगे हम एक किलो गोश्त का। तो चलिए अब हम प्रेशर कुकर में गोश्त ऐड कर लेंगे। इसके लिए लेंगे हम एक किलो गोश्त, बोनलेस लेंगे। अगर थोड़ा बहुत फैट भी रहा तो इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ये देखिए इस तरह से। तो चलिए अब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट तीन टेबलस्पून, एक टीस्पून नमक ऐड करेंगे। अपने टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर ले सकते। और गरम मसाला पाउडर एक टीस्पून, काली मिर्च पाउडर लेंगे एक टीस्पून, दही ऐड करेंगे 150 ग्राम, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर। अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब ये। और इसके बाद में इसमें गोश्त गलाने के लिए पानी ऐड कर लेंगे एक ग्लास। तो पानी ऐड करने के बाद में थोड़ा सा इसको फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद में प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर इसको प्रेशर कुक होने के लिए रख देंगे। और प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाने के बाद में हम फ्लेम ऑन कर लेंगे और जैसे ही इसमें सीटी आना शुरू हो जाएगी, सीटी देंगे हम छः से सात। और छः से सात सीटी हो जाने के बाद में हम फ्लेम ऑफ करके प्रेशर कुकर का ढक्कन निकाल लेंगे। तो ये देखिए प्रेशर कुकर का ढक्कन निकालने के बाद में इसमें जो थोड़ा बहुत पानी बाकी रह गया, फिर से हम फ्लेम ऑन करेंगे और ये पानी को अच्छे से पकाकर सुखा लेंगे। यानी कि ये जो गोश्त है इसको अच्छे से ड्राई कर लेना है। ये देखिए इतना पानी बाकी रह गया इसमें, तो इसको अच्छे से पकाकर सुखा लेना है। अब ये बिल्कुल रेडी है। इसमें का पानी जो है पूरा अच्छे से सूख गया। अब हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे और इसके बाद में ये गोश्त को थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये देखिए इस तरह से हम कोई भी बर्तन में प्रेशर कुकर में से निकाल के कोई भी बर्तन में इसको इस तरह से डाल कर रख लेंगे। तो चलिए गोश्त ठंडा होने के बाद में अब हम इसमें ऐड करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक टीस्पून, केसर येलो फूड कलर आधा टीस्पून, मटन मसाला पाउडर लेंगे एक टीस्पून और ये है धनिया ज़ीरा पाउडर, दोनों भी मिलाकर एक एक टेबलस्पून लेंगे। लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे एक टेबलस्पून, अपने टेस्ट के हिसाब से भी ऐड कर ले सकते। और एक टीस्पून ऐड करेंगे चाट मसाला पाउडर, एक नींबू का रस निचोड़ लेंगे।
और इसमें नमक नहीं ऐड करेंगे हम, गोश्त गलाने के वक्त में ही नमक ऐड कर लिए थे, इसी वजह से अब इसमें नमक नहीं ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद में अब हम इसमें कॉर्नफ्लावर ऐड कर लेंगे। कॉर्नफ्लावर लेंगे छः टेबल स्पून। कॉर्नफ्लावर ऐड करने के बाद में अच्छे से मिक्स कर लेना है। कॉर्नफ्लावर ऐड करने के बाद में दो टेबल स्पून तिल ऐड करेंगे। फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे ये। ये देखिए, अब ये बिल्कुल रेडी है। अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद में अब ये फ्राई करने के लिए बिल्कुल रेडी है। अब ये फ्राई करने के लिए हम कढ़ाई में कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे और इसको मीडियम हीट पे गरम कर लेंगे। जब ये मीडियम हीट पे गरम हो जाएगा, जब हम इस तरह से बोटी ऐड करते जाएंगे इसमें, ये देखिए इस तरह से एक एक पीस करके डालते जाएंगे। जितने की बोटियाँ कढ़ाई में आ सकते हम उतने इसमें ऐड कर लेंगे और इसके बाद में इसको फ्राई करेंगे मीडियम टू लो हीट पे। अगर हाई हीट पे ये फ्राई करेंगे तो जल्दी से ये जल जाते, अच्छे से फ्राई नहीं होते, यानी कि क्रिस्पी नहीं होते, काले पड़ जाते। तो इसी वजह से हम इसको लो फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। इसका कलर अच्छे से चेंज होने तक ये फ्राई कर लेना है। तो जैसे ही इसका कलर चेंज होगा, अब हम ये निकाल लेंगे। तो ये देखिए Boti Kabab अब बिल्कुल रेडी है। इसी तरह से हम इसका दूसरा बैच भी फ्राई करके रेडी कर लेंगे। Boti Kabab रेडी कर लेने के बाद में अब हम इसके साथ में एक चटनी बना के तैयार कर लेंगे। काफ़ी सिंपल सी चटनी है। दही लेंगे इसके लिए 150 ग्राम, चार से पाँच हरी मिर्च और थोड़ा सा कोतमीर पुदीना, नमक ऐड कर लेंगे आधा टीस्पून, एक टीस्पून ज़ीरा ज़ीरा पाउडर लेंगे। तो ये देखिए, ये सभी चीज़ें ऐड कर लेने के बाद में अब हम इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, अब ये दही की चटनी बिल्कुल तैयार है। Boti Kabab और दही की चटनी बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। तो ज़रूर ट्राई करके देखिए आप लोग इस रेसिपी को। रेसिपी देखने के बाद में अगर अच्छी लगती है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।